नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है TOP Gk MCQ सीरीज, और इस सीरीज का आज हम 21वां पार्ट यहाँ पे कवर करेंगे। इस सीरीज में हम एग्जाम में बार-बार पूछे गए प्रश्नों को यहाँ पर कवर करते हैं। ना सिर्फ क्वेश्चंस को कवर करते हैं बल्कि उनसे रिलेटेड जितने आपके फैक्ट्स होते हैं इन क्वेश्चनों से रिलेटेड उनको भी यहीं पे कवर करते हुए चलते हैं, जिससे आपके क्वेश्चन का पूरा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाता है और साथ-साथ में आपका रिवीजन भी यहां पर हो जाता है। अगर आपने इससे पहले की क्लासेस को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, हिंद महासागर तथा लाल सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो देखिए, कौन सी जल संधि है जो हिंद महासागर को लाल सागर के साथ जोड़ती है? सही आंसर है बाब अल मनदेव की संधि। यह संधि इन दोनों सागरों को आपस में जोड़ती है। यह क्वेश्चन भी आपसे पेपर में पूछा गया है। एक और चीज, इसका एक उपनाम भी है। ये जो जल संधि है इसका उपनाम है आंसुओं का द्वार। सीधा क्वेश्चन बनेगा, इनमें से किस जल संधि को आंसुओं का द्वार कहते हैं? इसे ही कहते हैं। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट जल संधियां जो आपसे पेपरों में पूछी जाती है, जैसे यहां पर मलक्का दिया है। मलक्का जल संधि अंडमान सागर और जो साउथ चाइना सी है इसको आपस में जोड़ती है। ठीक है, मलक्का जल संधि। होर्मुज जल संधि की बात करें तो ये आपकी फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी को आपस में जोड़ती है। ठीक है, जो फारस की खाड़ी है और जो ओमान की खाड़ी है इनको आपस में जोड़ती है होर्मुज जल संधि। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट जल संधियां और हैं जो पेपर में आती हैं। एक है आपकी हडसन जल संधि, ये अटलांटिक महासागर को हडसन की खाड़ी से जोड़ती है। ठीक है, एक है सबसे इंपॉर्टेंट जिब्राल्टर जल संधि, ये किसको जोड़ती है? ये आपके अटलांटिक महासागर को भूमध्य सागर से जोड़ती है। एक है आपका मैगलन जल संधि, मैगलन जल संधि आपकी अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ती है, इसको भी याद करेंगे। और एक और को यहीं पर नोट कर लीजिए, सुंडा जल संधि। सुंडा जल संधि जावा सागर को हिंद महासागर से जोड़ती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जल संधियां जो आपको याद करनी है। ठीक है, नेक्स्ट है, किसी भी अर्थव्यवस्था में पूंजी निर्माण किसके ऊपर डिपेंड करता है? तो देखिए, पूंजी निर्माण किसी भी अर्थव्यवस्था में निर्भर करता है कुल बचत पर। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाता है, पूंजी निर्माण किसके ऊपर डिपेंड करेगा? आप बताएंगे बचत पर डिपेंड करता है। नेक्स्ट है, भारतीय स्टॉक मार्केट का विनियमन किसके द्वारा किया जाता है? यानी जो हमारा स्टॉक बाजार है, जो शेयर मार्केट है, इसे कौन कंट्रोल करता है, कौन रेगुलेट करता है? ये करती है सेबी। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। सेबी की फुल फॉर्म की बात करें तो securities and exchange board of India, ये इसका पूरा नाम है। ठीक है, यह है security exchange board of India, इसको याद करेंगे।
सेबी की स्थापना की अगर हम बात करते हैं, सेबी की स्थापना 12 अप्रैल 1988 में करी गई थी। सेबी की स्थापना कब होती है? 12 अप्रैल 1988। इसको वैधानिक मान्यता कब दी गई? मान्यता इसको 30 जनवरी 1992 में दी गई। इसको भी याद करना है, मान्यता बयानवे में, स्थापना 88 में। ठीक है, सेबी का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। यह भी क्वेश्चन बनता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट सेबी को लेकर के। सेबी का मुख्य काम क्या है? तो स्टॉक मार्केट का विनियमन करना, जो भारत का पूंजी बाजार है, प्रतिभूति बाजार है, उसकी निगरानी करना और जो निवेशक हैं उनके हितों की रक्षा करना, ये सेबी का मुख्य कार्य है। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत में पहली बार मूल्य संवर्धन कर कब लगाया गया था? यानी जो वैल्यू एडेड टैक्स है उसकी बात यहां पर हो रही है। भारत में पहली बार वैट 2005 में लगा था। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। ग्रीन मफलर का संबंध किससे है? तो ग्रीन मफलर जो है आपका, ये ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। जहां पर ज्यादा ध्वनि प्रदूषण होता है तो वहां के लिए ये तकनीक निकाली गई कि वहां पर साइड में ऐसे पेड़ों के कतार को लगा दिया जाए जिससे कुछ हद तक वो ध्वनि को पास होने में रोकेगा। तो ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए ऐसे एक कतार में कई सारे पेड़ों को लगाने की ही प्रक्रिया को ग्रीन मफलर बोला जाता है और ये किससे संबंधित है? ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, महासागर में ज्वार भाटा की उत्पत्ति का प्रमुख कारण निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए, महासागर में जो सागरीय जल होता है ऊपर उठता है, उसके बाद वो नीचे गिरता है, इस प्रोसेस को बोला जाता है ज्वार भाटा। और इसके आने के तीन प्रमुख कारण हैं। तीन इंपॉर्टेंट कारण कौन-कौन से हैं? पहला कारण है सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल, दूसरा कारण है चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल, ठीक है, इन दोनों के गुरुत्वाकर्षण बल, और तीसरा इंपॉर्टेंट कारण है हमारी पृथ्वी का अपकेंद्रीय बल। तो ये तीन कारण हैं ज्वार भाटा आने के। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, इन दोनों का गुरुत्वाकर्षण बल और पृथ्वी का अपकेंद्रीय बल, इसकी वजह से ही ज्वार भाटा आता है। एक क्वेश्चन उत्तराखंड में एग्जाम में आपसे पूछा गया था, दुनिया का सबसे बड़ा ज्वार भाटा कहां पर आता है? ये आता है फंडी की खाड़ी में। इसको भी याद करेंगे, क्वेश्चन बना है उत्तराखंड में बना है, Uksssc ने इसको पूछा था। तो दुनिया का सबसे बड़ा जो ऊंचा ज्वार भाटा आता है विश्व का, वो कहां आता है? फंडी की खाड़ी, ये आपके कनाडा में पड़ती है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, और एक और चीज यहां पर ध्यान रखना, इन दोनों का गुरुत्वाकर्षण बल लगता है। ठीक है, क्वेश्चन बनता है इनमें से ज्यादा किसका लगता है, तो ज्यादा नजदीक हमारे चंद्रमा है तो इसका गुरुत्वाकर्षण बल ज्यादा इस्तेमाल होता है सूर्य के मुकाबले। ठीक है, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की घोषणा को मंजूरी देने वाला प्रस्ताव संसद के दोनों सदनों द्वारा निम्न में से किस बहुमत के द्वारा पारित किया जाता है? तो अगर राष्ट्रपति शासन किसी राज्य में लगता है तो उसका प्रस्ताव भी संसद से पारित करवाना होता है और ये आपके साधारण बहुमत की ही इसमें आवश्यकता होती है, कोई विशेष बहुमत की आवश्यकता यहां पर नहीं होती। कैसा सिंपल सिंपल मेजोरिटी से पारित हो जाता है। किस संविधान संशोधन के द्वारा राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की आयु सीमा 60 से बढ़ाकर बासठ वर्ष करी गई थी? तो देखिए, जो राज्य लोक सेवा आयोग होते हैं हर राज्य के अपने हैं, इनके सदस्यों की रिटायरमेंट एज 60 वर्ष से बढ़ाकर बासठ वर्ष ये करी गई थी 1976 में, और इसके लिए एक संशोधन किया गया था इकतालीसवां संविधान संशोधन। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। तो राज्य जो लोक सेवा आयोग होते हैं इनके सदस्यों की रिटायरमेंट उम्र कितनी है? बासठ वर्ष। जबकि जो केंद्रीय लोक सेवा आयोग है यूपीएससी, इसमें कितनी है? इसमें अभी भी पैंसठ वर्ष है। ठीक है, संसदीय प्रक्रिया में शून्यकाल के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो शून्यकाल जीरो आवर की बात यहां पर हो रही है, इससे रिलेटेड कौन सा कथन सही है, चलिए देखते हैं। यह भारत की देन है, यह भी सही है। शून्यकाल संसदीय प्रणाली में सबसे पहले भारत ने ही अपनाया, तो यह दुनिया को भारत की देन है। ठीक है, यह उन्नीस सौ बासठ से जारी है, तो यह भी सही है। जीरो आवर उन्नीस सौ बासठ में शुरू किया गया था। ठीक है, यह अनौपचारिक साधन है जिसमें संसद सदस्य बिना पूर्व सूचना के मामले उठा सकते हैं, यह भी आपका बिल्कुल सही है। तो उपयुक्त सभी कथन यहां पर सही हैं, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? तो देखिए, प्रोटेम स्पीकर की अगर हम बात करते हैं, ये आपके लोकसभा के संदर्भ में बात हो रही है। ठीक है, तो प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। जब नई लोकसभा चुनकर आती है तो सभी सदस्य दोबारा से शपथ लेंगे, तो इनको शपथ दिलाएगा कौन? तो इनको शपथ दिलाने के लिए एक प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। प्रोटेम स्पीकर का एक ही मेन काम होता है, सभी सदस्यों को शपथ दिलाना। शपथ दिलाने के बाद सारे सदस्य संसद के मेंबर बन जाते हैं, उसके बाद ये अपने में से ही किसी को अध्यक्ष बना लेते हैं, स्पीकर बना लेते हैं। तो इसको आपने याद करना है। ठीक है, जैसे विधानसभाओं में भी होता है, वहां पर प्रोटेम अध्यक्ष किसी को बनाया जाता है। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में केंद्र तथा राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन उल्लेखित है। तो कौन से अधिनियम के तहत राज्य और केंद्रों में शक्तियों का विभाजन किया गया था? यह किया गया था भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत। इस अधिनियम के तहत प्रांतों को कुछ अधिकार दिए गए थे, प्रांतों में स्वशासन की शुरुआत करी गई थी, उनको कुछ अधिकार दिए गए थे, शक्ति का बंटवारा किया गया केंद्र और राज्यों में। इस अधिनियम के तहत तीन सूचियां बनाई गई थी, जैसे वर्तमान में भी चलता है, कुछ दिन पहले भी हमने देखा था, इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन।
एक सूची थी परिसंघ सूची, एक सूची थी प्रांतीय सूची और एक थी आपकी समवर्ती सूची। वर्तमान में परिसंघ सूची को हम संघ सूची कहते हैं, प्रांतीय सूची को राज्य सूची कहते हैं, सिर्फ इतना फर्क है। तो शक्तियों का विभाजन इसी अधिनियम के तहत हुआ था, 1935 का भारत शासन अधिनियम। एक और चीज हमने देखी थी, इस अधिनियम के तहत शक्तियों का बंटवारा तो कर दिया था, लेकिन जो अवशिष्ट शक्तियां थी, जो स्पेशल पावर्स थी, जो वर्तमान में केंद्र को प्राप्त हैं यानी संसद को प्राप्त हैं, इस अधिनियम के तहत ये अवशिष्ट शक्तियां वाइसरॉय को प्राप्त थी। इसको भी आपने याद करना है। क्वेश्चन बनता है 1935 के अधिनियम के तहत अवशिष्ट शक्तियां किसको प्राप्त थी? तो संघीय विधानसभा को आपने टिक नहीं करना है, केंद्रीय असेंबली को टिक नहीं करना है, आपने वाइसरॉय को टिक करना है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा जूनागढ़ रियासत को किस माध्यम से भारत में मिलाया गया था? तो देखिए, देसी रियासतों के भारत में विलय को लेकर के लगातार क्वेश्चन आपसे पूछे जाते रहते हैं। देसी रियासतों की अगर हम बात करें, भारत में उस समय टोटल 565 देसी रियासतें थी। ठीक है, इन 565 देसी रियासतों का दो देशों में बंटवारा कर दिया गया, एक तरफ इंडिया, दूसरी तरफ पाकिस्तान। जो इंडिया का क्षेत्र था उसमें पांच सौ बावन देसी रियासतें आई, जो पाकिस्तान वाला एरिया था उसमें 13 देसी रियासतें आई। इन पांच सौ बावन में से पांच सौ उनपचास ने भारत में विलय स्वीकार कर लिया था। बची हुई थी तीन देसी रियासतें जिन्होंने भारत में विलय को स्वीकार नहीं किया। इन तीन में कौन-कौन थी? एक थी आपकी जूनागढ़ रियासत, ठीक है, दूसरी थी आपकी हैदराबाद रियासत और एक थी आपकी जम्मू कश्मीर की रियासत। इन तीनों ने भारत में स्वीकार नहीं किया विलय को। तो जो जूनागढ़ रियासत थी जिसके बारे में हमें पूछा है, इसे जनमत संग्रह के द्वारा, हैदराबाद रियासत को पुलिस कार्यवाही के द्वारा और जम्मू कश्मीर रियासत को विलय पत्र पे हस्ताक्षर के द्वारा भारत में विलय करवाया गया था। तीनों रियासतों को आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, अगर हम डेट की बात करें कब कब हुआ था, तो जूनागढ़ रियासत में जनमत संग्रह हुआ था आपके 20 फरवरी 1948 को, यहां पर जनमत संग्रह हुआ था। भारतीय सेना ने अपना अधिकार यहां पर 7 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में ही कर लिया था। उसके बाद 20 फरवरी 48 में जनमत संग्रह करवाया गया। लगभग 2 लाख वोटर्स थे यहां पर जिन्होंने अपना जनमत संग्रह में वोट करना था। 2 लाख में से 1,90,000 लोगों ने वोटिंग करी और 1,90,000 में से पाकिस्तान के पक्ष में केवल 91 वोट यहां पर पड़े। तो जनमत संग्रह के माध्यम से जूनागढ़ रियासत भारत का हिस्सा बनी। जो हमने कुछ दिन पहले एक डिटेल वीडियो देखा था राज्यों के पुनर्गठन के बारे में, वहां पर हमने सभी राज्यों का गठन और देसी रियासतों का विलय पूरी स्टोरी कहानी के माध्यम से वहां पर देखी थी सभी तथ्यों के साथ। आप उसे प्लेलिस्ट में जाके एक वीडियो एक टॉपिक सीरीज में देख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा वैदिक काल में अपराधियों को पकड़ने का कार्य कौन करता था? तो देखिए वैदिक काल के एक इंपॉर्टेंट अधिकारी के यहां पर बारे में पूछा गया है जो अपराधियों को पकड़ने का कार्य करता था। वैदिक काल में अपराधियों को पकड़ने वाले को उग्र बोला जाता था। जो उग्र नामक अधिकारी होता था, इसका काम क्या था? अपराधियों को पकड़ना। इसको आपने याद करना है। वैदिक काल के कुछ इंपॉर्टेंट अधिकारी हैं, कुछ इंपॉर्टेंट शब्दावली है जहां से क्वेश्चन बनते हैं इसी प्रकार। जैसे उग्र पूछ लिया। वजपति की अगर बात की जाए, वजपति क्या होता था? वैदिक काल में जो गौचर भूमि होती थी उसका जो मेन अधिकारी होता था, गौचर भूमि का अधिकारी, उसे वजपति बोला जाता था। कहीं पर वजपति है, कहीं पर वाजपति है, ठीक है। ये गौचर भूमि का मुख्य अधिकारी होता था। स्पर्श की बात करें, स्पर्श क्या होता था? जनता की गतिविधियों पर नजर रखने वाला अधिकारी, ठीक है। सीधा क्वेश्चन अगर यहां पर बना दें, वैदिक काल में जनता की गतिविधियों पर नजर रखने वाला अधिकारी को क्या कहते थे? तब आप बताएंगे स्पर्श। रत्नी या रत्नीन की बात करें तो जो महत्वपूर्ण अधिकारी होते थे, यानी कि जैसे हम अधिकारी शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं ना, तो इनको रत्नी बोला जाता था, ठीक है। ये सारे क्या थे? ये सारे रत्नी थे। अधिकारियों को रत्नी या रत्नीन बोला जाता था। कुछ इंपॉर्टेंट अधिकारी और हैं जो आपको याद करने हैं, जैसे जो मुख्य सलाहकार होता था वैदिक काल में उसे पुरोहित बोला जाता था, इसको याद करेंगे। जो दुर्गपति होता था यानी किले का जो रक्षक होता था उसे पुरप बोला जाता था, इसको भी याद करेंगे। ऐसी महिलाएं जो जीवन भर अविवाहित रहती थी इनको अमाजू बोला जाता था, इसको भी याद करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट जो हमने देखा शब्दावली और अधिकारी। इसके अलावा जो अधिकारी या जो व्यक्ति वेदांगों को पढ़ता था तो वेदांग पढ़ने वाले को उपाध्याय बोला जाता था। व्यापार के लिए दूर दूर जाने वाले व्यक्ति यानी कि जो व्यापार से जुड़े हुए व्यक्ति थे उनको पणी बोला जाता था, ठीक है, व्यापारिक व्यक्ति। जो नाई होता था, नाई के लिए वहां पर वाप्ता शब्द का इस्तेमाल किया जाता था। तो वैदिक काल के ये कुछ इंपॉर्टेंट अधिकारी और शब्दावली हमने यहां पर देखी, इनको आपको नोट करना है। अशोक के किस शिलालेख में आत्मनियंत्रण की शिक्षा दी गई है? तो देखिए अशोक के हमें चौदह शिलालेख मिले हैं और इन शिलालेखों में किसमें क्या बात बताई गई है जो इंपॉर्टेंट है वो आपसे क्वेश्चन बनते हैं। जैसे यहां पर पूछ लिया आत्मनियंत्रण की शिक्षा, एक पूछा जाता है अशोक के किस शिलालेख में उसने पशु बलि की निंदा करी है, अशोक के किस शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है, अशोक के किस शिलालेख में उसकी तीर्थ यात्रा का उल्लेख है, इस तरीके से। तो सभी को हम यहां पर देखेंगे जो आपके इंपॉर्टेंट शिलालेख हैं। पहले अशोक के शिलालेखों से लेकर दो तीन क्वेश्चन हैं उनको याद कर लेते हैं। अशोक के शिलालेखों की खोज किसने करी थी? अशोक के शिलालेखों की खोज पाद्रीटी फेंतलर के द्वारा करी गई थी, ठीक है। इसने कब करी थी खोज? 1750 में करी थी। इसने इनको ये पढ़ नहीं पाया था, ब्रह्मलिपि में ये लिखे गए थे तो ब्रह्मलिपि ये नहीं पढ़ पाया था। ब्रह्मलिपि को सबसे पहले पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने, ठीक है। तो अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला पहला व्यक्ति जेम्स प्रिंसेप था। इसने अठारह में इनको पढ़ा। खोज पूछेगा ये पढ़ा किसने, इसने, ठीक है। अब बात करते हैं अशोक के किस शिलालेख में क्या बात है। पहले प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। आत्मनियंत्रण की शिक्षा अशोक ने अपने छठे शिलालेख में दी है। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। पहला क्वेश्चन बनता है, पशु बलि की निंदा अशोक ने किस शिलालेख में करी है? तो पशु बलि की निंदा उसने अपने पहले शिलालेख में करी है। इसके बाद चौथे शिलालेख के बारे में पूछा जाता है, अशोक के द्वारा भैरी घोष की जगह धम्म घोष यानी युद्ध नीति की जगह धर्म नीति, इसके बारे में कहां पर बताया है? उसका शिलालेख नंबर चार में, ठीक है। इसके बाद पूछा जाता है अशोक के किस शिलालेख में धर्म महामात्रों की नियुक्ति के बारे में बताया गया है? तो धर्म महामात्रों की नियुक्ति अशोक के पांचवें शिलालेख में बताया गया है। छठा शिलालेख हमने देखा किससे संबंधित है? आत्मनियंत्रण से संबंधित है। जो सातवां और आठवां ये दोनों शिलालेख अशोक की तीर्थ यात्रा का उल्लेख इसमें हुआ है। इसको आपने याद करना है, अशोक की तीर्थ यात्राओं का उल्लेख सातवें और आठवें शिलालेख में हुआ है। अशोक का जो धम्म था उसकी व्याख्या शिलालेख नंबर ग्यारह में करी गई है। कलिंग युद्ध का वर्णन उसके शिलालेख तेरह में किया गया है। जनता को धार्मिक जीवन के लिए प्रेरित करना उसके शिलालेख चौदह में बताया गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हैं जो आपको याद करना है। पहले वाले में क्या था? पशु बलि की निंदा। चौथे में क्या था? भैरी घोष की जगह धम्म घोष। पांचवें में धार्मिक महामात्रों की नियुक्ति। छठे में आत्मनियंत्रण। सातवें और आठवें में तीर्थ यात्रा का उल्लेख। ग्यारहवें में धम्म की व्याख्या। तेरहवें में कलिंग युद्ध और चौदहवें में जनता को धार्मिक जीवन के लिए प्रेरित करना, ठीक है। प्रथम कर्नाटक युद्ध किस संधि के साथ समाप्त हुआ था? तो तीन कर्नाटक युद्ध हमें देखने को मिलते हैं। कौन सा कर्नाटक युद्ध किस संधि के साथ खत्म हुआ, यह क्वेश्चन बनता है। जो पहला कर्नाटक युद्ध था ये आपके 1746 से लेकर 1748 के बीच में लड़ा गया। मुख्यतः कर्नाटक जो वॉर होते थे ये आपके फ्रांस और ब्रिटेन के मध्य में लड़े गए थे, ठीक है। पहला कर्नाटक युद्ध ए ला शापेल की संधि से समाप्त हुआ था। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। जो दूसरा कर्नाटक युद्ध था वो पौंडीचेरी की संधि से खत्म हुआ था और तीसरा कर्नाटक युद्ध पेरिस की संधि से खत्म हुआ था। तो तीनों को आपने याद करना है, तीनों यहां पर आपके क्वेश्चन बन जाते हैं। जो हमारी आधुनिक भारत की मास्टर वीडियो है, अगर आपने उसको नहीं देखा है, पूरा आधुनिक भारत यूरोपियों के आगमन से लेकर के भारत की आज़ादी तक का पूरा कंटेंट आपको एक वीडियो के अंदर टू द पॉइंट नोट्स के माध्यम से मिलेगा, जिसमें हमने इन सभी विषयों के बारे में पूरी डिटेल से बात करी है। सारे युद्ध हो जाए, आपकी सारी संधियां हो, चाहे महत्वपूर्ण घटनाक्रम हो, आंदोलन हो, सारी चीजें आपको एक सिंगल वीडियो में मिल जाएंगी। तो अगर आपका आधुनिक भारत मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री वाला टॉपिक कमजोर है तो आप इस वीडियो को जाकर के देख सकते हैं, इससे आपके सारे टॉपिक, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे।
अगला है हमारा प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध निम्न में से किसके समय में लड़ा गया था? यहां पर बर्मा होगा, ठीक है। आंग्ल बर्मा युद्ध पहला वाला ये कब लड़ा गया? ये लड़ा गया था 1824 से 26 के मध्य में। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध इस समय लड़ा गया था। इस समय गवर्नर जनरल कौन था इंडिया का? इस समय गवर्नर था एम हर्स्ट। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। एम हर्स्ट की बात करें तो 1823 से लेकर 1828 तक ये यहां पर गवर्नर था, ठीक है। और इसी के काल में पहला आंग्ल बर्मा युद्ध होता है और यह युद्ध किस संधि के साथ समाप्त होता है? एक फेमस संधि जो पूछी जाती है, याडम्बू की संधि। जो याडम्बू की संधि है ये 1826 में होती है, अंग्रेज और बर्मा के मध्य में होती है। इसको भी याद करना है, याडम्बू की संधि, ठीक है। एमहर्स्ट को लेकर के एक बात और पूछी जाती है, जैसे हमने देखा ना इसका जो कार्यकाल था 1823 से लेकर 28 तक का, इसके कार्यकाल में बैरकपुर के अंदर, बैरकपुर छावनी में एक विद्रोह होता है 1824 में। तो क्वेश्चन बनता है 1824 में बैरकपुर छावनी में जो विद्रोह हुआ वो किसके काल में हुआ? एमहर्स्ट के काल में हुआ, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को बर्बरता और सभ्यता के बीच युद्ध कहा था? तो बर्बरता और सभ्यता के बीच का ये युद्ध था, ये कहा था टी आर होम्स ने। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। टी आर होम्स की एक किताब है हिस्ट्री ऑफ इंडियन म्यूटिनी, यानी भारतीय विद्रोहों का इतिहास। तो ये कहानी इसी के ऊपर है इसकी किताब, और इसने इस घटना को क्या बोला? बर्बरता और सभ्यता के बीच का युद्ध, ठीक है। वी डी सावरकर ने क्या बोला था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को? इन्होंने भारत की स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था, ठीक है। इंपॉर्टेंट कथन है क्रांति को लेकर के, ये क्वेश्चन बनते हैं। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत की पहली क्रांति सावरकर ने कहा। डिजराइली की बात करें, डिजराइली ने भी एक स्टेटमेंट दिया था कि जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह था यह एक राष्ट्रीय विद्रोह था। ये किसने कहा था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह, विद्रोह ये डिजराइली ने कहा था। एल ई आर रीस की बात करें तो इसका भी एक फेमस स्टेटमेंट है जो पूछा जाता है। इसने कहा था कि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है वो ईसाई धर्म के विरुद्ध एक धर्म युद्ध था। तो इस क्रांति को धर्मयुद्ध किसने बोला? रीस ने बोला। बर्बरता और सभ्यता के बीच का युद्ध किसने बोला? होम्स ने बोला। राष्ट्रीय विद्रोह किसने बोला? डिजराइली ने बोला। और स्वतंत्रता की पहली लड़ाई किसने बोला? सावरकर ने बोला, ठीक है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स और हैं जो आपको याद करना है, ठीक है। जैसे एक स्टेटमेंट है कि जो अठारह सौ सत्तावन का क्रांति थी यह अंग्रेजों के विरुद्ध हिंदू और मुसलमानों का षड्यंत्र था। ये किसने बोला? तो ये बोला था आउट्रम और टेलर ने। इन दोनों ने बोला था कि यह क्रांति एक षड्यंत्र थी अंग्रेजों के विरुद्ध, ठीक है।
एक और स्टेटमेंट कि जो कुछ धर्म की लड़ाई के रूप में शुरू हुआ वो स्वतंत्रता संग्राम के रूप में समाप्त हुआ। ये स्टेटमेंट किसने बोला सत्तावन को लेकर के? ये बोला एस एन सेन ने, ठीक है। एक और व्यक्ति है जिनका नाम है आर सी मजूमदार। आर सी मजूमदार ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में कहा कि जो तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय संग्राम, ना तो ये प्रथम था, ना तो ये राष्ट्रीय था और ना स्वतंत्रता संग्राम था। ये कथन किसने कहा? आर सी मजूमदार ने कहा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, सिविल सेवाओं में सुधार हेतु पीसी होटा समिति का गठन किस वर्ष में किया गया था? तो ये क्वेश्चन आपसे यूपी में पूछा गया था 2021 में। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे, क्योंकि उत्तराखंड के एग्जाम में भी आपके जो क्वेश्चन रिपीट होते हैं, मैक्सिमम क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो यूपी पीसीएस के होते हैं या फिर आपके राजस्थान और बिहार, इन्हीं तीन से आपके ज्यादातर क्वेश्चन उठाए जाते हैं और साथ में कभी कभार एमपी के भी वो क्वेश्चन को ले आता है। पीसी होटा समिति ये सिविल सेवाओं से संबंधित समिति थी, सिविल सेवाओं में सुधार से संबंधित थी और इस समिति का गठन 2004 में किया गया था। ऑप्शन बी। निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो चलिए स्टेटमेंट्स को यहां पर देखते हैं। भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे, तो ये सही है। भारत की पहली महिला मुख्य चुनाव निर्वाचन आयुक्त रमा देवी थी, तो ये भी सही है। पहले चुनाव आयुक्त पूछेगा तो सुकुमार सेन, पहली महिला चुनाव आयुक्त पूछेगा तो बी एस रमा देवी पहली थी, ठीक है। रमा देवी 1990 के टाइम पर भारत की मुख्य चुनाव आयुक्त बनी थी और ये आज तक भारत की पहली और अंतिम महिला मुख्य निर्वाचन आयुक्त थी, ठीक है। तो इनका नाम भी आपने याद करना है। तो दोनों कथन यहां पर आपके सही हैं। नेक्स्ट है, कार्बन क्रेडिट की अवधारणा कहां उत्पन्न हुई थी? कार्बन क्रेडिट की अवधारणा की बात करें, ये आपके क्योटो प्रोटोकॉल में उत्पन्न हुई थी। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। कब हुआ था क्योटो प्रोटोकॉल? तो क्योटो प्रोटोकॉल आपका उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ था, लागू इसे 2005 में किया गया था, ठीक है। इसके तहत क्या प्रावधान किया गया था? इसके तहत जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं उनके उत्सर्जन को कम करने का लक्ष्य यहां पर रखा गया और उसी के लिए एक अवधारणा विकसित हुई कार्बन क्रेडिट, ठीक है। तो इसको आपने याद करना है। निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रथम वित्त आयोग का अध्यक्ष था? तो वित्त आयोग को लेकर के भी क्वेश्चन बनता है। पहला क्वेश्चन बनता है इसका गठन कौन करता है, दूसरा बनता है इसका गठन किस आर्टिकल के तहत होता है, तीसरा बनता है इसका गठन कितने वर्षों के लिए होता है, चौथा क्वेश्चन बनता है पहला वित्त आयोग कब बना, पांचवा क्वेश्चन बनता है पहले वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन था। तो कई सारे क्वेश्चन बनते हैं इससे। इसका गठन राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। इसका गठन आर्टिकल 280 के तहत होता है। इसका गठन पांच वर्षों के लिए होता है। पहला वित्त आयोग उन्नीस में बना और इसके अध्यक्ष के सी नियोगी थे, जो क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इन क्वेश्चंस को आपने याद करना है, यही क्वेश्चन आपसे पेपर में पूछे जाते हैं। तो पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष के सी नियोगी थे। वर्तमान में पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है, इसके अध्यक्ष एन के सिंह हैं। ठीक है, जो वर्तमान में पंद्रहवां वित्त आयोग है इसका गठन 2017 में हुआ था और ये आपके 2020 से 2025 के पीरियड तक काम करेगा। तो इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा मेकांग नदी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ये क्वेश्चन भी आपसे यूपी में पूछा गया था। मेकांग नदी एशिया की एक इंपॉर्टेंट नदी है, एशिया की तीसरी सबसे लंबी नदी है। इसको लेकर के दो स्टेटमेंट हैं। पहला, मेकांग का उद्गम तिब्बत के पठार से होता है, तो ये स्टेटमेंट यहां पर सही है। मेकांग का डेल्टा दक्षिण कंबोडिया में स्थित है, ये भी आपका सही है। तो दोनों स्टेटमेंट यहां पर आपके सही हैं। जो मेकांग नदी है एशिया की एक प्रमुख नदी है, कई सारे देशों से होकर यह बहती है। वियतनाम में बहती है, चाइना में बहती है, थाईलैंड में बहती है, कंबोडिया में बहती है, म्यांमार, लाओस, इन देशों से होकर यह बहती है। तो इसको लेकर के ये दो तथ्य आपने याद करने हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, चलिए देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय शस्य वानिकी अनुसंधान केंद्र ये आपके नैरोबी में है, केनिया में है, बिल्कुल सही है। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल में है, ये भी सही है। केंद्रीय सस्य वानिकी अनुसंधान संस्थान ये क्या आपके बांदा में पड़ता है? नहीं, ये बांदा में नहीं पड़ता, ये आपके झांसी में पड़ता है, यूपी में पड़ता है। ठीक है, जो अंतर्राष्ट्रीय वाला है वो नैरोबी में है, जो केंद्रीय वाला है वो आपके झांसी यूपी में है। बाकी तीनों आपके सही है। ठीक है, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है? हमारे संविधान में शुरुआत में 10 मौलिक कर्तव्य थे, तो जब इनको जोड़ा गया था, मूल संविधान में ये शामिल नहीं थे, इनको जोड़ा गया था 1976 में, जो बयालीसवां संविधान संशोधन था, और उस समय कितने थे? 10 थे। बाद में 11वां भी जोड़ दिया गया। तो वर्तमान में हमारे संविधान में 11 मौलिक कर्तव्य दिए गए हैं, जिसमें आपका आम चुनावों में मतदान ये शामिल नहीं है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। मौलिक कर्तव्यों के बारे में भी हमने एक टॉपिक एक वीडियो सीरीज में डिटेल में बात करी थी, जिसमें हमने 11 के 11 मौलिक कर्तव्यों को देखा था। ठीक है, भारत में आपदा प्रबंधन के लिए राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन डिवीजन गृह मंत्रालय में एक नोडल डिवीजन है। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? देखिए क्वेश्चन सिर्फ इतना है, जो ऊपर का दिया गया है वो आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है, और ये पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, उसी की लैंग्वेज है। क्वेश्चन कहता है कि जो भारत में आपदा प्रबंधन के लिए राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन है, इसका डिवीजन जो है यह आपके गृह मंत्रालय के अधीन एक नोडल डिवीजन है। ठीक है, किसके अधीन है? गृह मंत्रालय के अधीन। और पूछा है इसका अपदेन अध्यक्ष कौन होता है, ताकि आप गृह मंत्री पर टिक कर दें, तो ये गलत हो जाएगा। सही आंसर है प्रधानमंत्री। जो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण होता है इसके पदेन अध्यक्ष भी प्रधानमंत्री होते हैं। ठीक है, फयादुल फवाद नामक पुस्तक शेख निजामुद्दीन औलिया की बातचीत का विवरण है, इसका संकलन किसने किया था? यानी जो ये रचना है काफी इंपॉर्टेंट रचना है, औलिया को लेकर के क्वेश्चन बनते हैं आपके, तो इनका संवाद इसमें दिया गया है और इसको संकलित किया था हसन निजामी ने। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, क्या आप मुझे एक भी स्वतंत्र देश दिखा सकते हैं जहां पर पृथक मत अधिकार हो? अंग्रेज जा चुके हैं परंतु वे शरारत छोड़ गए हैं, यह कथन किसने कहा था संविधान सभा में? तो ये एक फेमस स्टेटमेंट है और ये स्टेटमेंट दिया था सरदार पटेल ने। ऑप्शन सी सही आंसर होगा, इसको आपने याद करना है, ठीक है। सरदार पटेल ने संविधान सभा में यह स्टेटमेंट दिया था कि अंग्रेज यहां से जा चुके हैं लेकिन वो अपने पीछे एक शरारत यहां पर छोड़ गए हैं, तो इसको आपने याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट है, बुद्ध के आध्यात्मिक और दार्शनिक विचारों का संकलन किसमें किया गया है? तो महात्मा बुद्ध के आध्यात्मिक और दार्शनिक विचारों का संकलन ये किया गया है अभिधम्म पिटक में। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। देखिए जो त्रिपिटक हैं बौद्ध धर्म के, इनको लेकर लगातार क्वेश्चन बनते हैं। पहले क्वेश्चन तो ये बनते हैं कि कौन-कौन सी बौद्ध संगति में कौन-कौन सा पिटक बना। दूसरा बनता है किस पिटक में क्या बात कही गई है। अभी तक तो सिर्फ ये बनता था कौन इनमें से त्रिपिटक का भाग है नहीं है, तो ये तीनों त्रिपिटक के भाग हैं। इनमें अलग-अलग बातें बताई गई हैं। जो अभिधम्म पिटक है इसमें महात्मा बुद्ध के आध्यात्मिक और दार्शनिक विचारों का संकलन किया गया है। जो सुत्त पिटक है इसमें महात्मा बुद्ध के संवादों का संकलन किया गया है, ठीक है। और विनय पिटक में भिक्षुओं के नियमों के बारे में बताया गया है, या फिर जो बौद्ध संघ है उसके अंदर जो आपको नियम आदि पालन करने होते हैं उनके बारे में विनय पिटक है। तो तीनों को याद करना है। नियमों के बारे में जानकारी यहां पर है। सुत्त पिटक में महात्मा बुद्ध के संवाद दिए गए हैं और अभिधम्म पिटक में उनके विचार दिए गए हैं। इनको आपने याद करना है। सिंपल सा आप इस तरीके से याद कर सकते हैं, नियम, संवाद और विचार। जो आपका विनय पिटक है और सुत्त पिटक है, इन दोनों को संकलित किया गया था पहली बौद्ध संगति में, इसको याद करेंगे। और जो अभिधम्म पिटक है इसे तीसरी बौद्ध संगति में अशोक के काल में संकलित किया गया, इनको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। बौद्ध धर्म, जैन धर्म को लेकर भी लगातार क्वेश्चन बनते हैं, इनके ऊपर भी एक पर्टिकुलर वीडियो बना है, आप प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। कौन सा हिमालयी क्षेत्र सतलुज और सिंधु नदी के बीच में पड़ता है? तो देखिए सतलुज और सिंधु इनके बीच में पड़ता है आपका पंजाब हिमालय। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। देखिए एक व्यक्ति हैं, एक भौगोलिक विद्वान है जिनका नाम है सिडनी बुराड। सिडनी बुराड ने हिमालय का विभाजन प्रादेशिक वर्गीकरण जो किया है वो नदी के आधार पर किया है और उसने चार हिमालयों में इसको बांटा है सिडनी बुराड ने। एक है पंजाब हिमालय जो आपके सतलुज और सिंधु नदी के मध्य में है, ठीक है।
दूसरा है कुमाऊं हिमालय। कुमाऊं हिमालय आपके किस किस नदी के बीच में आता है? ये आता है सतलज और काली नदी के बीच में। फिर आता है नेपाल हिमालय, ये आपके काली और तिस्ता नदी के मध्य में है। और फिर आता है असम हिमालय, ये आपके तिस्ता और दिहांग नदी के मध्य में है। इनको आपने याद करने हैं, ये चारों आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तिस्ता और दिहांग, दिहांग यानी ब्रह्मपुत्र। तो पंजाब हिमालय सिंधु और सतलज, कुमाऊं हिमालय सतलज और काली, नेपाल हिमालय काली और तिस्ता, असम हिमालय तिस्ता और दिहांग यानी कि ब्रह्मपुत्र। किसने बांटा है? ये बांटा है सिडनी बुराट ने, इसको भी याद करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, चीनी यात्री होएनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो चीनी यात्री होएनसांग ये छह सौ उनतीस में भारत आया था, 645 तक लगभग ये भारत में रहा। ये भारत आया क्यों था? ये भारत आया था बौद्ध ग्रंथों का संकलन करने के लिए। किसके काल में आया था? तो ये भारत हर्षवर्धन के काल में आया था, ठीक है। और इसने अध्ययन कहाँ किया? इसने अध्ययन किया था नालंदा में। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नालंदा में इसने अध्ययन किया था और इसके समय नालंदा के कुलपति कौन थे? उनका नाम था आचार्य शीलभद्र। इनका नाम भी याद करेंगे, पूछा जाएगा ह्वेनसांग के समय नालंदा के कुलपति कौन थे? आचार्य शीलभद्र थे, ठीक है। लगभग डेढ़ साल तक उसने नालंदा में अध्ययन किया था, ठीक है। किसने? ह्वेनसांग ने। ह्वेनसांग को लेकर के दो तीन बातें और पूछी जाती हैं। कुछ बातें तो हमने देख ली, कब आया था, किसके काल में आया, क्यों आया, कहाँ पढ़ाई करी, वहां कौन मेन टीचर था, सारी बातें। कुछ बातें और हैं। इसने अपना यात्रा विवरण लिखा है, इसके यात्रा विवरण का नाम है सीयूकी। ये क्वेश्चन भी बनता है, ह्वेनसांग ने अपना यात्रा विवरण किस नाम से लिखा है? सीयूकी के नाम से। जैसे हमने बात करी, ये हर्षवर्धन के काल में भारत आया था और एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि इनमें से किस राजा को शिला आदित्य बोला जाता है, तो शिला आदित्य हर्षवर्धन को कहते हैं। ये नाम इसे ह्वेनसांग ने ही दिया था, ठीक है। इसके अलावा जो ह्वेनसांग की रचना है, जो हमने अभी देखी सीयूकी, इस सीयूकी में शूद्रों को क्या बोला गया है? शूद्रों को यहां पर कृषक बोला गया है, इसको भी याद करेंगे। और इसके कुछ उपनाम हैं, किसके? ह्वेनसांग के। एक उपनाम तो इसने हर्षवर्धन को दिया शिलादित्य, इसके भी कुछ उपनाम हैं। इसे यात्रियों में राजकुमार बोला जाता है, ठीक है, यात्रियों में राजकुमार। इसके अलावा ह्वेनसांग को नीति का पंडित बोला जाता है। नीति का पंडित किसको कहते हैं? ह्वेनसांग को। शाक्य मुनि किसको बोला जाता है? शाक्य मुनि भी ह्वेनसांग को बोला जाता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो आपको नोट करते हुए चल रहे हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा जो हमारी सीरीज है TOP Gk MCQ सीरीज। आज हमने इस सीरीज का 21वां पार्ट यहाँ पे कवर किया। जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं इनको हमने यहाँ पर देखा, अतिरिक्त तथ्यों को कवर किया। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं और ऐसे ही विभिन्न वीडियोस को देखने के लिए चैनल की प्लेलिस्ट को विजिट ज़रूर करें।
इस सीरीज के जो प्रीवियस वीडियो हैं आप उनको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मैंने दिया है वहां से भी आप उनको देख सकते हैं। Thank you friends.